अगस्टा वेस्टलेंड रिश्वत मामले में कॉंग्रेस ने भी बीजेपी सरकार के खिलाफ हला बोल दिया है। अगस्टा वेस्टलेंड रिश्वत मामले पर दाकिल जनित याचिका पर आज सुप्रिम कोर्ट पी सुनवाई होगी। मुंबै के गौतमनगर की जुगियों में भीशन आग लग गई। इस आग में करीब सौ से ज्यादा जुगियों राख हो गई। दमकल की 14 गाडियां और 8 वाटर टेंकर आग पर काबू पाने के लिए मशंकत कर रहे हैं। उजयन में शलरे सिंगस्त कुम्में श्रधालू अमावस्या परव की पावन डुकी लगा रहे हैं। शिप्रा नदी पर तड़के से ही साधूसंतों और लोगों का ताता लगा है। शिप्राद भारी बारिश की वज़ा से सडकों और गलियों में पानी भर गया। जगा जगा जल भराव की वज़ा से सिंगस्त मेले में अमावस्या असनान के लिए जारे श्रधालू के जथे को खासी दिकतों का सामना करना पड़ रहा है। हिमाचल प्रदेश के चैल और सोलन में हुई भारी बारिश से तापमान में खासी गिरावट आई है। जगरी से पारा उतर कर 12 से 13 के करीब आकर रुग गया है। पानी की तेनाती की गई। पूरे नेम से करीब एक दश्मलब 6-7 टीमसी पानी अलग लंग नहरों में छोड़ी जाएगी जो 45 लाग की आबादी वाले पूरे की प्यास बुझाएगा। पानी के लिए तरस्ते लोगों ने जलबोट के दफ्तर के सामने परदर्शन किया। लोगों ने मटके फोड़ कर अपनी नाराजगी जाहिर की। लोगों का रोफ है कि कई वाड में पानी की सप्लाई ठप है और जहां पानी मिल रहा है वहां गंदा पानी नलों में आ रहा है। पोड़िशाविम भीशन गर्मी में अब तक 152 लोगों की मौत हो गई है। राज़ी के करीब 11 जिलों में पारा 40 के पार है। राज़दानी भूनेश्वर में पारा 43 के उपर है। आस्मान से बरस्ते शोलों की वज़त से सड़के सुमसान है। जालोन के रूई मंडी में भीशन आग लग गई। जिससे उसमें रखी लाखों रुपे की रूई स्वाहा हो गई। आग में कई मश्रीने भी जलकर राख हो गई। बीती राज जब सारी दुकाने बंद हो गई थी। वचानक लोगों ने रामलिला मैदान के नसदी जालोन के रूई में भीशन गर्मी से चड़िया घर के जानवरों को बचाने के लिए खास इंतजाम किये जा रहे हैं। जूट की चटाई, बर्फ की सिल्ली और कूलर के जरिये जानवरों की इफाज़त की जा रही है। फरिदाबाद की पुजा तिवारी खुदकुषी मामले में इंस्पेक्टर अमित वर्षिस्ट को आज कोट में पेश किया जाएगा। पुलिस अमित को रिमान पर लेकर खुदकुषी के राज खंगाले की इस बीज पुजा की मुबोली भावी ने आरोप लगाया है कि अमित और पुजा ने गुपचुप तरीके से शादी गर ली थी। अमित पहले ही शादी शुदा है और उसके दो बच्चे हैं। अमित फरिदाबाद में पुजा का लोकल गारजन भी था। पुजा के परिवार वालों का कहना है कि अमित ने विश्वाश घात किया है। उसके शव को यहाँ डाल गए क्योंकि लड़की के घरवाले फरार हैं। 11 साल के लड़के की हत्या कर दी गई। बता जा रहा है कि लड़का एक दिन पहले घर से लापता हो गया था। और बाद में उसकी लाश पेड़ से तंगी मिली। मृतक लड़के का पिता जेल में बंद है और मा का निधन हो चुका है। पुलिस हत्यारों की तलाश में चुट गई है। मेरट में एक महनती अग्यात लोगों ने हत्या कर दी। महनत राजेंदर सरूप को दो दिन पहले अगवा कर लिया गया था। बाद में जंगल में उनकी लाश मिली। परिजनों का कहना है कि मंगलवार देर रात तीन यूअग जवरन उन्हे कार में डाल कर फरार हो गए थ पुलिस की अब तक जाज में मामला लेंदेन का सामने आया है। के साथ गिरफतार किया है। इनके खिलाब खूटी राची के पाँच थाना में हत्या सहीत 15 से ज्यादा मामले दर्ज है। जब तीन बदमशों ने सरयाम एक शक्स को गोलियों से भून दिया और फरार हो गए। मृतक पेश्रे से फाइनांसर था। फिलाल पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर फरार कातिलों की तलाज शुरू कर दी है। दिली के आरके पुरोम इलाके में एक दुकानदार पर बदमशों ने फाइरिंग कर दी जिसमें एक शक्स घायल हो गया। पुलिस के मुताबिक लूट के मकसद से आयब बदमशों ने दुकान बंद कर घर जा रहे कारुबारी को लूटने की कोशिश की पहले पिस्टल के बट से मारा जब दुकान का कर्मचारी बचाने आया तो उसे गोली मार दी और फरार हो गये। राजधानी दिली के मंडावली लाके में टक्कर मार कर भाग रहे कार सवार को लोगों ने पकड़ कर पीठ दिया। यूपी के शाजाँ पूर में एक शादी में चली गोली से आठ साल की बच्चे की मौत हो गई। हिमाचल परदेश की राजधानी शिमला में डॉक्टरों की लापरवाही से गरवती महिला की मौत हो गई। परिवार वालों के मुताविक महिला परसब के लिए दीन दयाल अस्पताल में दाखिल हुई थी। लेकिन परसब पीड़ा के दोरान डॉक्टरों के अंदेखी की वज़े से माँ और गर्मे पल रहे शिशू की चान चली गई। बिहार में शराब बदनी के बाद प्रतिबंधित नशीली दवाओं के विक्री बढ़ गई है। शराब की बोतलों को एक पुराने खंडर नुवा सरकारी अस्पताल में भूसे की धेर में छुपा कर रखा गया था। इस माँबने में अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं हो पाई है। बिहार में शराब बंदी के बावजूर शराब का नशां सिर चड़ कर बोल रहा है। पंजाब के फिरोशपूर में कर्ज से धबेक और किसान ने खुदकुशी कर ली। सुरजीत सिंग नाम के किसान ने नहर में छलांग लगा कर आत्मत्या कर ली। किसान सुरजीत पर करिक 30 लाग रुपे का कर्ज था और साहुकार अपने पैसे की मांग को लेकर किसान को तंग और परिशान कर रहे थे। पुलिस ने इस मामले में कार रवाई शुरू कर दी है। गाजयाबाद में सड़क के किनारे लगा होडिंग गिर जाने से आठ लोग जखमी हो गए जिसमें दो की हालत नाजुक है। बारी भरकम होडिंग जब किरात उसके नीचे दो आटो और एक कार दब गया। अलिगड में नहाने के दोरान तीन छात्र नहर में डूब गये। तीनों छात्र अलिगड मुस्लिम मिश्चुई द्याले के थे। पुलिस ने शवों को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया है। दूबे छात्रों में एक अलिगड, दूसरा मवू और तीसरा फरूखाबाद का रहने वाला था। पंजाब की जेलों में अपराधियों की मौज है। एक रिपोर्ट की मुताविक जेलों में बंद गेंग्स्टर्स ने जेलों को जिर्म कार्टा बना लिया है। जेलों में जनम दिन का चश्म मना जा रहा है, मोवाइल फोन के जरीए फिरोती मांगी जा रही है, सोचल मीडिया के इस्तेमाल कर लोगों को धमकी दी जा रही है, यह आल भटिंडा, संगरूर, कपुर्थला और पटियाला जेलों का है, लेकिन जेल प्रशासन मूख दर्शक बना है, लगनों में एक रेप इडिता ने खुद पर ही डॉक्मेंटरी बना कर अपनी कहानी दुनिया के सामने लाने का होसला दिखाया है, यह इने डॉक्मेंटरी में पूरे परिवार ने मिल कर काम किया, इतना इने इस आकशी अपनी डॉक्मेंटरी को गिनिज बूक पोस्ट कर लोगों से मदद की कुहार की है फेस्बुक पर प्रिंस्पल की अपील वाइरल हो गई और कुछी दिनों में देश से ही नहीं बलकि विदेशों से भी आर्थिक मदद की लाइन लग गई मदद के पैसों से अब स्कूल सभी सुधाओं से लैस है बियार के दरभंगा में लड़की वालों के घर शादी समारों में उस वक्त मायूसी छागई जब दहेश की मांग को लेकर लड़के वाले बारात लेकर नहीं आए शादी की खुसियां देखते देखते उदासी में बदल गया बता जारा की लड़के वालों ने बारात लगाने से पहले एक लाख रुपे दहेश की मांग कर दी मांग पूरा नहीं होने पर बारात आई ही नहीं सारी दुनिया में नमकीन के लिए मशूर बीकानेर के नमकीन बनाने वाले कारिगरों ने हर्ताल कर दी है जिसे नमकीन कारोबार बुरी तरफ रभावित हुआ है नमकीन मजदूर संग अपना मेहंतना बढ़ाने की मांग को लेकर हर्ताल पर अड़ा है करीब 8000 कारिगर 58 रुपे से बढ़ाकर 140 रुपे प्रती 20 किलो भुजिया की जाने की मांग कर रहे है 36 गड़ के राजस मंद्वे शहर में गुसाए तेंद्वा के शावक से करीब 4 घंटे तक दहशत का माहूल रहा वन विभाग ने कड़ी मशक्कत के बाद तेंद्वे के शावक को पकड़ कर वापस जंगल में छोड़ दिया मतिपर्देश के बैतुल में जहरीला तर्बुच बिखने का मामला सामने आया है एक ग्राहक ने दो तर्बुच खरीदे जिसमें एक तर्बुच से अपने आप जाग निकलने लगा जाग निकलते ही ग्राहक ने इस मामले के सूचना फूड विभाग को दी फूड विभाग के इंस्पेक्टर ने जब उस तर्बुच को काटा तो उसमें से गैस निकलने लगी फूड विभाग की टीम ने तर्बुच के सेंपल को जाज के लिए भेज दिया है कल शाम खिलेगा आईपिल के मुकाबले में राइजिंग पूरे सूपर जॉइंट्स ने दिल्ली डेर डेविल्स को सी के घर में साथ विकेट से हरा दिया फिरोशा कोटला में खिले गए मुकाबले में पहले खिलते वे दिल्ली ने पूरे के सामने जीत के लिए 163 कर लक्ष रखा था लेकिन धोनी की टीम ने पाज गेन रहते ही मैच जीत लिया नौ मैचों में पूरे की ये तीसरी जीत है पूरे की जीत में हिरो रहे अजिंक रहाने रहाने नरतलिस गेंदो पर तूफानी 63 रन बनाए और नाबाद रहे उस्मान ख्वाजा ने तीस सो कप्तान धोनी ने 27 रन की पारी खेली गेन बाजी में पूरे की ओर से रजद भाटिया ने 22 रन दे कर दो विकेट लिये आज सन्राइजस हैदराबाद का अपने घर में गुजरात लॉइन से मकाबला होगा हैदराबाद में रात 8 पजे मैच खेला जाएगा आज के मैच में सभी की नजरें यवराज सिंग पर टीकी हैं क्योंकि हैदराबाद के लिए पहली बार मैदान में उतरेंगी युई फिल्म स्टार आमिर खान ने अमरावती जिले के गाउं में श्रमदान किया गाउवालों के साथ मिलकर आमिर ने कंधे से कंधा मिला कर श्रमदान किया इस मौके पर गाउवालों को आमिर ने जल संचे और पानी के महत्व के बारे में समझाया फिल्म स्टार विद्याबालर ने कंगना रेनौट की जम कर प्रशन सा की है विद्या ने रितिक कंगना मामले पर कंगना की हिम्मत और होंसले की तारीफ करते वे कहा कि कौन सही और कौन गलत यह तै करने वाली वो नहीं है लेकिन कंगना की तारीफ करना चाहूंगी क्योंकि वो अपने हक के लिए खड़ी हुई है फिल्म तीन की पहली जहलक सामने आ गई है इस मौके पर मुंबई में फिल्म के सितारे जुटे फिल्म में मिताब बच्चन के लावा नवाज उद्दीन सिध्धिकिया और विद्याबलन की जोड़ी है फिल्म दस जून को परदे पर आएगी बिग ब्य मिताब बच्चन से एक बार फिर पूरो समाजवादी पार्टी नेता अमर सिंग की खरीबी नखर आ रही है एक सवाल के जवाब में मिताब बच्चन के कहा कि अमर सिंग हमारे मित्र हैं और उन्हें हमारे बारे में कुछ भी कहने का हाक है